नमस्कार दोस्तों, मैं भास्कर मिश्रा स्वागत करता हूं आप सभी का देश के number one education platform wifistudy पर, which is a part of Unacademy. मेरे जितने भी दोस्त साथी मित्र यहां पर जुड़ चुके हैं सभी को वेरी गुड आफ्टरनून। सेशन को शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिए। पूरी उम्मीद है दिवाली आपकी बहुत अच्छी बीती होगी दोस्तों। दिवाली खत्म हो चुकी है, अब त्यौहार खत्म हो चुके हैं, अब पढ़ाई की बारी है, वापस पटरी पर आ जाइए और शुरू कर दीजिए पढ़ाई। दोस्तों गोल को हमेशा दिमाग में रखना है और इस कोड का इस्तेमाल करिए जिसकी मदद से आपको मिलेगी सफलता की कुंजी। Mishra ten is my code, इस्तेमाल करिए किसी भी सब्सक्रिप्शन के लिए अनअकैडमी पर। आगे बढ़ते हैं, चलिए एक बजे, साढ़े चार बजे, सात बजे ये तीन सेशन आते हैं जो कि यूट्यूब पर आते हैं, जिसमें साढ़े चार बजे वाला सेशन दोस्तों ये स्टूडियोज पर आता है, एक बजे और सात बजे मेन चैनल पर मिलते हैं हम आपको डेली मंडे टू फ्राइडे। आगे आठ बजे करंट अफेयर आता है जो कि तूफानी अंदाज में होता है और सुबह सुबह अगर आपकी शुरुआत करंट अफेयर के साथ हो जाए तो दिन भर की पूरी खबरें आपको मिल जाती हैं। हम प्रोवाइड करेंगे ये सारी चीज़ें आपको दोस्तों, वो भी फ्री एकदम। आप मिल सकते हैं आठ बजे हमसे अनअकैडमी पर, वो भी बैंक कैटेगरी में करंट अफेयर आता है। ठीक है दोस्तों, दस बजे railway स्पेशल क्लास आती है और शाम को साढ़े आठ बजे हम लाते हैं bank special class. Current affairs की जब बात की जाती है दोस्तों, आठ बजे डेली सुबह Bhaskar Pratap Mishra my name, follow करिए मिश्रा टेन, कोड इस्तेमाल करिए। आगे शुरू कर देते हैं सवालों की फेहरिस्त। Russian language day is celebrated by United Nation on the birthday of which Russian poet. एक सवाल नहीं है, इसके अंदर कई चीजें छुपी हुई हैं। पहली चीज तो मेरे दोस्तों, इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है यूनाइटेड नेशन द्वारा। किसके द्वारा? यूनाइटेड नेशन द्वारा। किस दिन, किस दिन, वो दिन कौन सा है? ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है मेरे दोस्तों छह जून को, सिक्स्थ ऑफ जून को। अगली बात, क्या रशियन लैंग्वेज जो है वो यूनाइटेड नेशन की ऑफिशियल लैंग्वेज है? बिल्कुल सही बात है। यू एन की जब बात की जाती है तो यूनाइटेड नेशन डे चौबीस अक्टूबर, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, अभी हाल में ही बीता है। चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को इसकी स्थापना हुई थी, नाइनटीन फोर्टी फाइव को एस्टेब्लिश किया गया था। ऑफिशियल लैंग्वेज की जब बात करेंगे तो इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज की संख्या छह है। ऑफिशियल लैंग्वेज जो मेरे दोस्तों वो कितनी है? वो है छह। अगली बात, इन छह लैंग्वेज में रशियन लैंग्वेज भी आती है और रशियन लैंग्वेज डे किसके जन्मदिन पर सेलिब्रेट किया जाता है दोस्तों? वो है, वो एक रशियन पोएट हैं जिन्हें बोला जाता है father of modern poetry, father of modern literature बोल सकते हैं आप रशिया में। नाम है उनका अलेक्जेंडर पुश्किन। अलेक्जेंडर पुश्किन ये काफ़ी जाना माना नाम है रशियन में, रशिया में, और इन्हीं के जन्मदिन पर इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। इस चीज़ को याद रखिएगा बेटा। कई चीज़ें यहाँ पर ऑप्शन में और भी दी गई हैं जो काफ़ी काम की हैं आपके एग्जाम के नज़रिए से। व्लादिमीर पुतिन की जब बात की जाती है तो ये प्रेसिडेंट हैं रशिया के, दो हज़ार छत्तीस तक रहने वाले हैं, लेकिन खबरें ऐसी भी आ रही हैं कि दो हज़ार इक्कीस में हट भी सकते हैं। ये अफवाहों का बाजार है, बना रहता है।
और बड़े लोग ऐसा बनाकर रखते हैं। व्लादिमीर पुतिन की जब बात करते हैं दो हज़ार छत्तीस तक रहने की उम्मीद है। मुझे नहीं लगता कि एक बार संविधान में जब मॉडिफिकेशंस हो चुके हैं उसके तहत इसे कुछ बदला जाएगा। अब बात करते हैं पी एम कौन है, तो पी एम है इस समय मिखाइल मिशुस्तिन। ऐसा लगता है कोई डॉन का नाम है, लेकिन नहीं, ये पी एम है कहाँ पर, रशिया में। दिमित्री मेदवेदेव ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, पहले वाले जो हैं ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं। अब रशिया की जब बात कर रहे हैं तो यहाँ की कैपिटल सिटी का नाम है मॉस्को। कैपिटल सिटी है दोस्तों मॉस्को, करेंसी है रूबल, और एक डे मनाया जाता है जिसे बोलते हैं विक्ट्री डे। तो रशिया का विक्ट्री डे जो होता है वो होता है नौ मई को, और नौ मई को इसलिए मनाते हैं क्योंकि नाजियों पर जीत यादगार है। Second world war, German Nazi द्वारा हमला रशिया में, और रशिया में आधा रशिया लगभग तबाह हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद रशिया एकजुट होता है, लड़ता है और नाजियों को हराता है। और इसीलिए नौ मई उन्नीस सौ पैंतालीस को इस दिन को विक्ट्री डे के तौर पर मनाया जाता है रशिया के। और इसी दिन को सेलिब्रेट करने के लिए रेड स्क्वायर, ये एक जगह है बेटा मॉस्को में ही है, सारे बड़े इवेंट्स यहीं पर होते हैं, रेड स्क्वायर याद रखिएगा। अब इस बार नौ मई को ना होकर ये हुआ है चौबीस जून को, और हमारे राजनाथ सिंह यानी कि डिफेंस मिनिस्टर ने भी यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है पचहत्तर कंटीजेंट के साथ। चौबीस जून याद रखिएगा, चौबीस जून, ठीक है दोस्तों, चौबीस जून की बात की जा रही है। अगला सवाल, अगला सवाल यहां से बन सकता है कितने इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और Indian air force, army, air force और नेवी, ये तीनों सेनाओं के पचहत्तर कंटीजेंट यहां पर पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं चौबीस जून को। भारत की तरफ से यहां पर रक्षा मंत्री इसलिए भी गए थे क्योंकि हमें एस फोर हंड्रेड चाहिए। चाइना के साथ लगातार बढ़ते हुए सॉरी विवाद जो है उसको कैसे कंट्रोल किया जाए, एक प्रकार का डिफेंशियल एक प्रेशर क्रिएट किया जाए, इसके लिए एस फोर हंड्रेड ज़रूरी है। और इसीलिए ये एंटी मिसाइल सिस्टम जो है इसकी डील के लिए हमारे राजनाथ सिंह यानी कि डिफेंस मिनिस्टर जो हैं वो रशिया पहुंचे थे। इतनी बातें कर ली काफ़ी हैं, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। वंदे उत्कल जननी, ये जो वंदे उत्कल जननी मेरे दोस्तों ये स्टेट एंथम है कौन से राज्य का? इसे स्टेट एंथम का दर्जा दे दिया गया है दो हज़ार बीस में। वो कौन सा स्टेट है? क्या ये पश्चिम बंगाल है? यहाँ पर ऑप्शन ही नहीं है तो फिर हो ही नहीं सकता। केरल, तमिलनाडु, कर्नाटका, उड़ीसा। आंसर है उड़ीसा। वंदे उत्कल जननी ये उड़ीसा का स्टेट एंथम अनाउंस कर दिया गया है। ठीक है दोस्तों, अब पूछा जा सकता है अगला सवाल किसके द्वारा लिखा गया। मैं कई बार पढ़ा चुका हूं इसको, लेकिन जो हम खबरें पढ़ रहे हैं इस चीज को समझिए, ये आपकी पुरानी खबरें हैं। ठीक है दोस्तों, पुरानी खबरें का मतलब हम पिछले छह महीने की करंट अफेयर को एक बार फटाफट रिकॉल कर रहे हैं। यहाँ पर वंदे उत्कल जननी की बात जब करते हैं दोस्तों तो ये लिखा है लक्ष्मीकांत मोहपात्रा ने। लक्ष्मीकांत मोहपात्रा याद रखिएगा।
मोहपात्रा। उन्नीस सौ बारह में उनके द्वारा लिखी गई थी, उन्नीस सौ बारह में इसे लिखा गया था। उड़ीसा की जब बात करते हैं तो ये अपना स्टेट फॉर्मेशन डे उत्कल दिवस के तौर पर मनाता है एक अप्रैल को, उत्कल दिवस के तौर पर। याद रखिएगा, काफ़ी काम की बात है। उत्कल दिवस के तौर पर ये मनाता है अपना स्टेट फॉर्मेशन डे, वो भी एक अप्रैल को मनाता है। यहाँ पर सी एम इस समय कौन है? सी एम जो है उनका नाम है नवीन पटनायक, जो कि बीजू पटनायक के बेटे हैं और उन्हीं की विरासत को संभाल रहे हैं। और गवर्नर है यहाँ पर गणेशी लाल। तो गणेशी लाल और नवीन पटनायक, नवीन पटनायक जी के घर का नाम पप्पू है, याद रखिएगा, खास बात बता रहा हूँ, मिलता रहता हूँ इनसे मैं। तो दोस्तों कुछ ऐसी खबरें जो आमतौर पर हम थोड़ा छोड़ देते हैं, योजनाओं से संबंधित बातों को कर लेते हैं। यहाँ पर तीन बातें करूंगा योजनाओं से संबंधित। पहली योजना तो दोस्तों मधु बाबू योजना, जो कि महिलाओं, ट्रांसजेंडर्स और जो विधवा हैं उनके लिए, विडोज के लिए मधु बाबू योजना। इसको थोड़ा एक्सटेंड किया गया और इसमें ट्रांसजेंडर्स को भी ऐड कर लिया गया, पेंशन दी जाती है। दूसरी चीज़ बालाराम योजना। ये बालाराम योजना दोस्तों जो है ये किसानों के लिए है, जो लैंडलेस फार्मर्स हैं उनको लोन प्रोवाइड किया जाएगा अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए या किसी भी प्रकार के इस प्रकार के छोटे बिजनेस को शुरू करने के लिए, बालाराम योजना। तीसरी केंद्र सरकार की योजना है अमृत। अमृत की रैंकिंग आई और ये योजना आती है Ministry of Housing and Urban Affairs के अंतर्गत, महुआ के अंतर्गत, ठीक है, इसके अंतर्गत आती है ये जो है। अब इस रैंकिंग में जो है उड़ीसा नंबर एक पर रहा है। अब देखिए तीन बातें बता दी गई आपको, इन तीन ही बातों को याद रखिएगा। उत्कल दिवस याद रखिएगा, लक्ष्मीकांत मोहपात्रा, उन्नीस सौ बारह, वंदे उत्कल जननी स्टेट एंथम का दर्जा। ठीक है दोस्तों, कहानी को आगे बढ़ाते हैं, अगले सवाल पे ले चलते हैं आपको। अगला सवाल क्या है? Raj Kaushal portal and online Shramik employment exchange, इसे कौन से राज्य में लॉन्च किया गया? देखिए आपने जैसे ही बोला राज कौशल पोर्टल तो अपने आप दिमाग में आ जाता है क्या राज से राजस्थान, क्या है राज से राजस्थान, तो आप तुक्का भी मारेंगे तो सही सटीक बैठ जाएगा, राजस्थान की बात की जा रही है तो राजस्थान सही जवाब है। ठीक है दोस्तों, राज कौशल पोर्टल पोर्टल और ऑनलाइन श्रमिक एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज लॉन्च किया गया इस राज्य में। अगली खास बात, राजस्थान की बात करते हैं तो एक योजना है जो कि बदली गई है, नाम बदल दिया गया है, काम वही है। आठ रुपए में नाश्ता दिया जाएगा आपको, हम चाहते हैं वहां पहुंचे, नाश्ता करने का मन कर रहा है हमारा भी। राजस्थान में उस योजना का नाम है दोस्तों इंदिरा रसोई योजना। कौन सी योजना है? इंदिरा रसोई योजना, इंदिरा रसोई योजना।
इंदिरा रसोई योजना। ये जो इंदिरा रसोई योजना है मेरे दोस्तों, इसमें टोटल बजट एक साल में दिया गया है हंड्रेड करोड़ रुपए का, सौ करोड़ का टोटल बजट रखा गया है। पहले इस योजना को अन्नपूर्णा रसोई योजना के नाम से जाना जाता था, जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार यहाँ पर हुआ करती थी। आठ रुपए में नाश्ता दिया जाता है, बोला गया कोई भी भूखा नहीं सोएगा इस, इस राज्य में, ऐसा बोला गया है इस योजना के तहत। ठीक है दोस्तों, नेशनल पार्क की जब बातें की जाती हैं तो रणथंभौर यहीं पर है, सरिस्का भी यहीं पर है, केवलादेव भी यहीं पर है, डेजर्ट नेशनल पार्क भी यहीं पर है। ठीक है बच्चे, और दिमाग में रखिएगा इन सारे नेशनल पार्क को, ये इन सारे नेशनल पार्क आपको एग्जाम में क्वेश्चन बना सकते हैं। केवलादेव इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक मॉन्ट्रेक्स लिस्ट है जिसमें जो भी वेटलैंड्स हैं, ठीक है, उनको बोल सकते हैं कि एक प्रकार से उनकी लिस्ट तैयार की गई है। बायोडाइवर्सिटी से संबंधित जो चीज़ें हैं, जो केवलादेव नेशनल पार्क है मेरे दोस्तों, वो उस लिस्ट में आता है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर मध्य प्रदेश के बारे में कुछ बातें कर लें। मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा टाइगर्स यहीं पर हैं, पाँच सौ छब्बीस, सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट परसेंटेज यहीं पर है। नेशनल पार्क की संख्या सबसे ज़्यादा देश में इसी राज्य में है और टाइगर रिजर्व भी सबसे ज़्यादा यहीं पर है। टाइगर डे उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। झारखंड, हेमंत सोरेन, द्रौपदी मुर्मू, हेमंत सोरेन, द्रौपदी मुर्मू याद रखिए। छत्तीसगढ़, भूपेश सिंह बघेल और अनुसुईया उइके, अनुसुईया उइके, इनको भी दिमाग में रखिए। राजस्थान, अशोक काला, अशोक गहलोत और कलराज मिश्रा, नाम याद रखिएगा, सब काम की चीजें हैं। Uttarakhand forest department opened the first and biggest biodiversity park in which district on World Environment Day. विश्व पर्यावरण दिवस के दिन मेरे दोस्तों उत्तराखंड सरकार या उत्तराखंड वन विभाग की बात की जा रही है यहाँ पर, कौन से जिले में राज्य का पहला और सबसे बड़ा जैव विविधता पार्क ओपन किया गया है? उत्तराखंड खबरों का पिटारा है इस वर्ष, ऐसे ही जैसे केरल है, जैसे उड़ीसा है, वैसे उत्तराखंड है। खबरें भरी भरी पड़ी हैं एकदम। ठीक है दोस्तों, तो उत्तराखंड में ये कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? उस डिस्ट्रिक्ट का नाम है मेरे दोस्तों हल्द्वानी। हल्द्वानी में इस पहले अपने आप में ही पहले बायोडाइवर्सिटी पार्क, सबसे बड़ा पहला बायोडाइवर्सिटी पार्क है, इसे ओपन किया गया है। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे होता कब है? विश्व पर्यावरण दिवस दोस्तों होता है पाँच जून को, फिफ्थ ऑफ जून को। और इसी दिन हमारी सरकार द्वारा एक स्कीम भी शुरू की गई थी, नगर वन स्कीम। कौन सी स्कीम है दोस्तों? नगर वन स्कीम, नगर वन स्कीम।
और इसकी शुरुआत भी कर दी गई है ईटानगर, अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल सिटी से। याद रखिएगा, दो सौ अर्बन फॉरेस्ट बनाने का टारगेट रखा गया है। दो सौ अर्बन फॉरेस्ट, शहरी वन तैयार करेंगे, अर्बन फॉरेस्ट तैयार किए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा इसी दिन हमारी सरकार द्वारा दो प्रोजेक्ट भी शुरू किए गए। फिर से प्रोजेक्ट लॉयन ये अनाउंस किया गया है और प्रोजेक्ट डॉल्फिन भी शुरू किया गया है प्रधानमंत्री मोदी द्वारा। ठीक है बच्चे, तो याद रखिए इस सारी खबरों को। अब जो कि उत्तराखंड से संबंधित खबरें हैं और आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, उनको भी दिमाग में रखिए एक बार। जैसे देश का पहला लाइकिन पार्क, देश का पहला लाइकिन पार्क जब बात करते हैं तो कोई पूछे कहाँ पर है, देश का पहला लाइकिन पार्क जो है वो मुंशियारी जगह है कुमाऊं डिस्ट्रिक्ट में, वहां पर है, उत्तराखंड में ही है, कुमाऊं में। ऐसे ही कोई पूछे पहला snow leopard snow leopard conservation centre, देश का पहला स्नो लेपर्ड कंजर्वेशन सेंटर दोस्तों कोई पूछे आपसे कहां पर है, तो आप बोलेंगे ये उत्तरकाशी में है, उत्तराखंड में। कहां पर है? उत्तरकाशी, उत्तराखंड, यू के में। वो कौन सी वो कौन सा रीजन है जिसे अभी हमारे पर्यावरण मंत्रालय द्वारा इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया है? वो भगीरथी रीजन है। भगीरथी रीजन जो कि लोअर हिमालय में आता है दोस्तों, इससे इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया। लगातार बोल सकते हैं कि पर्यावरण को नुकसान पहुंच रहा है और डेवलपमेंट के कार्य जारी हैं। टिहरी डैम भी इसी जोन में आता है और भगीरथी नदी पर बना हुआ है। देश का सबसे ऊंचा डैम जब पूछा जाता है तो टिहरी डैम ही है मेरे दोस्तों। इन सारी बातों को याद रखिए, सब बातें काम की हैं। जब लाइकन की बात करते हैं तो ये वो एक इंडिकेटर होता है, पॉल्यूशन पॉल्यूशन इंडिकेटर होता है या फिर एनवायरमेंटल इंडिकेटर होता है कि ये हमारे पर्यावरण में जो बदलाव होता है उसको तेजी से ये बताता है, इसलिए इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। नैनीताल में उत्तराखंड का हाई कोर्ट है, याद रखिए। हाई कोर्ट कहाँ पर है? उत्तराखंड का नैनीताल में ही है। देहरादून कैपिटल सिटी है और एक और नई कैपिटल सिटी गैरसैंण, कौन सी कैपिटल सिटी बनी दोस्तों? गैरसैंण बनी है, याद रखिएगा। ठीक है बच्चे, हरिद्वार में गंगा अवलोकन, गंगा अवलोकन पहली गंगा से जुड़ी हुई संग्रहालय का इनॉग्रेशन किया गया। छह नमामि गंगे प्रोजेक्ट शुरू किए प्रधानमंत्री ने। हल्द्वानी की खबर आप जान चुके हैं, सारी बातें बता दी गई हैं, कम से कम दस बातें बता चुके हैं इस एक सवाल के अंदर। आपसे पूछा जा रहा plantation drive name thanks mom, इसकी शुरुआत कौन से राज्य में हुई? प्लांटेशन ड्राइव का मतलब एक अभियान जिसके तहत एक साथ बहुत पेड़ लगाए जाएंगे। इसकी जब बात की जाती है दोस्तों तो इसे शुरू किया गया है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में thanks mom के अलावा एफ I R आपके द्वार, एफ I R आपके द्वार, चरण पादुका, चरण पादुका, जब मजदूर वापस लौट रहे थे अपने घर तो नंगे पांव आ रहे थे, पांव में छाले पड़ गए थे। इस कैंपेन के तहत, इस अभियान के तहत मेरे दोस्तों जो भी मजदूर थे उनको स्लीपर्स और शू प्रोवाइड किए जा रहे थे। ठीक है, इसके अलावा आपसे कोई पूछे मध्य प्रदेश की जब बात की जाती है, मैं पहले बता चुका हूँ कितने नेशनल पार्क हैं यहाँ पर। यहाँ पर नेशनल पार्क की संख्या बेटा नौ है, छः टाइगर रिजर्व हैं। ठीक है, इन सारी बातों को अपनी किडनी में बसा लीजिए, काम की है। आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, ये स्पंदन स्कीम जो है ये मध्य प्रदेश की या छत्तीसगढ़ की है, जरूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में लिखेगा, मैं आपका जवाब का वेट करूंगा और रिप्लाई जरूर करूंगा। उड़ीसा उत्तराखंड के बारे में आप काफ़ी कुछ जान चुके हैं। उत्तर प्रदेश की जब बात करती है तो मिशन शक्ति अभी हाल में ही शुरू किया गया। कौन सा मिशन शक्ति? महिलाओं के सुरक्षा से संबंधित है, महिलाओं की सुरक्षा से संबंधित है, ये याद रखिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला सवाल देखते हैं क्या है। Which state, वो कौन सा राज्य है जिसने टॉप किया है Food Safety and Standard Authority of India के द्वारा फूड सेफ्टी इंडेक्स दो हज़ार उन्नीस बीस के तहत। देखिए एक दिन होता है जिसे बोलते हैं फूड सेफ्टी डे। कौन सा दिन होता है दोस्तों? फूड सेफ्टी डे एक दिन होता है। ये जो वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे होता है ये मनाया जाता है सात जून को। कौन सा जून होता है? सेवेंथ जून, सात जून को मनाया जाता है वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे। ठीक है दोस्तों, इस दिन हमारी एक संस्था है ये फसाई, इसका फुल फॉर्म है Food Safety and Standard Authority of India, और इसका हेडक्वार्टर दोस्तों नई दिल्ली में है। कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। इसके द्वारा ये दूसरा इंडेक्स रिलीज किया गया इसी पर्टिकुलर डे पर। तीन कैटेगरी में इंडेक्सेस को रिलीज किया गया है। जब खाद्य सुरक्षा की बात करते हैं तो वो कौन से राज्य हैं जो इससे संबंधित जो भी ऑपरेशंस हैं, जो भी प्रोजेक्ट्स हैं या जो भी क्रियाकलाप हैं उनमें सबसे टॉप पे चल रहे हैं। ठीक है बच्चे, तो नंबर वन सबसे बड़े स्टेट जिसे लार्ज स्टेट बोलते हैं। कौन से स्टेट बोलते हैं हम लोग दोस्तों? लार्ज स्टेट बोला जाता है उसे, लार्ज स्टेट। दूसरी जब बात की जाती है लार्ज स्टेट के अलावा, लार्ज स्टेट के अलावा उसे बोलते हैं दोस्तों स्मॉल स्टेट्स, छोटे राज्य। और तीसरी जब बात की जाती है तो बोलते हैं यूनियन टेरिटरीज, यूटीज इसे बोलते हैं। लार्ज स्टेट में यहाँ पूछा गया कौन सा स्टेट टॉप पर, उसका नाम है गुजरात। स्मॉल स्टेट में दोस्तों गोवा, गोया जिसे बोलते हैं हम लोग, और यूनियन टेरिटरी में चंडीगढ़ टॉप पर है। ठीक है, अभी अब ये तो फूड सेफ्टी से संबंधित एक खबर थी, लेकिन जब बात करते हैं वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की, कौन से प्रोग्राम की दोस्तों? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, ये एक यूनाइटेड नेशन का प्रोग्राम है जिसे दो हज़ार बीस में पीस, नोबल पीस प्राइज मिला है। इसका हेडक्वार्टर दोस्तों कहाँ पर कोई पूछे तो आप बोलेंगे हेडक्वार्टर है इसका रोम में। और एक और दिन है जो कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित है, एफ ए ओ से, वर्ल्ड फूड डे, विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है तो बोलेंगे सोलह अक्टूबर को।
सोलह अक्टूबर को इस संस्था की सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी थी, पिछहत्तरवीं एनिवर्सरी थी। भारत के इस संस्था के साथ, इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ अच्छे संबंधों पर हमारे प्रधानमंत्री द्वारा सेवेंटी फाइव रुपये का कॉइन भी, पचहत्तर रुपये का कॉइन जो है इसे भी लॉन्च किया गया। इतनी सारी खबरें एक जगह पर आपको मिल रही हैं, रिकॉल कराई जा रही हैं, दोहराई जा रही हैं। अगर पसंद आ रहा है दोस्तों तो थम्स अप जरूर करिए और साथ साथ में साथ साथ में सेशन को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और Unacademy पर सुबह डेली आठ बजे करंट अफेयर करने जरूर आइए। Mishra ten is my code, इस कोड का इस्तेमाल करिए किसी भी सब्सक्रिप्शन के लिए मेरे दोस्तों। सोलह नवंबर का दिन है, दिवाली आपकी काफ़ी अच्छी बीती है मुझे पता है, तो अब पढ़ाई भी करनी ज़रूरी है। यहाँ पर अगला सवाल है एम नेत्रा, नाम तो सुना ही होगा एम नेत्रा का आपने। एम नेत्रा की जब बात की जाती है मेरे दोस्तों, ये तेरह साल की उम्र की बच्ची है और पूछा जाता है कौन से स्टेट से, ये स्टेट है तमिलनाडु और तमिलनाडु का वो डिस्ट्रिक्ट है मदुरई। कौन सा डिस्ट्रिक्ट है दोस्तों? मदुरई, याद रखेगा मदुरई। इस बच्चे के जो पिता हैं, सॉरी, वो बार्बर शॉप चलाते हैं। इस बच्चे की पढ़ाई के लिए उन्होंने पाँच लाख रुपए इकट्ठे किए थे, लेकिन इस लॉकडाउन में जो भारी संख्या में लोग वापस अपने घरों को लौट रहे थे, भूखे थे, तो इस बच्चे के निवेदन पर, रिक्वेस्ट पर उसके पिताजी ने वो पाँच लाख रुपए जो थे वो उन लोगों के भलाई के लिए, उनके खाने के लिए और बाकी चीज़ों के लिए इन्वेस्ट कर दिए। एक तरह से देखा जाए तो इसके कारण इस बच्चे की तस्वीर अखबार में छपती है, यूनाइटेड नेशन की नज़र इस पर पड़ती है और यूनाइटेड नेशन जो है अपने एक प्रोग्राम के तहत, ठीक है बच्चे, एक संस्था के तहत इसे goodwill ambassador for the poor announce करता है, अपॉइंट किया जाता है इसे। और वो कौन सी संस्था है वो पूछे जा रही है। देखिए कहानी भी बता दी आपको मैंने। उस संस्था का नाम क्या है? सही जवाब, संस्था का नाम क्या है मेरे दोस्तों? U N A D A P, United Nation Association for Development and Peace, United Nation Association for Development and Peace. ये यू एन की ही बॉडी है, यू एन की एक बॉडी है, इसका नाम है इकोसॉक। इकोसॉक के अंतर्गत आता है, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल के अंतर्गत, इकोसॉक के तहत। ठीक है बच्चों, सारी बातें समझ आ रही होंगी, सारी कहानी समझ आ रही होगी। तमिलनाडु के सी एम का नाम एदापदी पलानीसामी और गवर्नर वहां पर है बनवारी लाल पुरोहित। तीन हजार रुपए वाली स्कीम जो कि यूथ लॉयर को दी जा रही, दो साल तक पेंशन दी जाएगी। पहली एम्बुलेंस ड्राइवर वीर लक्ष्मी वहीं की हैं। जी आकाश जो कि छियासठ ग्रैंड मास्टर हैं चेस के, वो भी तमिलनाडु से ही बिलोंग करते हैं। गल्फ ऑफ मन्नार तमिलनाडु में ही है। कावेरी नदी और सबसे पुराना डैम कलानई डैम वहीं पर है। वो कौन सा राज्य है, वो कौन सा राज्य है मेरे दोस्तों जिसने देश का पहला online waste exchange platform launch किया है?
Online waste exchange platform, बहुत ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी से परिपूर्ण राज्य है वो। तेलंगाना है, कर्नाटक है, आंध्र प्रदेश या फिर तमिलनाडु। आंसर है मेरे दोस्तों आंध्र प्रदेश, जहां पर जगन अन्ना जिम्मेदारी संभाले हुए हैं। वो योजनाएं जिनमें जगन अन्ना का नाम आ जाए या अन्ना का नाम आ जाए या फिर वाई एस आर का नाम आ जाए, इनके पिताजी का नाम, वो सारी योजनाएं आंध्र प्रदेश से ही हैं। आंध्र प्रदेश पहला राज्य जो कि लिंग्विस्टिक आधार पर देश में अलग हुआ था, याद रखिए, यानी कि एक यू एक सेपरेट स्टेट के तौर पर मान्यता दी गई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, याद रखिएगा। देश में पहली बार लिंग्विस्टिक बेसिस पर स्टेट्स का डिवीजन हुआ था। आंध्र प्रदेश, तीन कैपिटल सिटी कुरनूल, अमरावती और विशाखापट्टनम, पांच डेप्यूटी सी एम, याद रखिएगा रायतू भरोसा स्कीम यही की है। अगला सवाल, who appointed as India's new ambassador to W T O, World Trade Organization, W T O में भारत की तरफ से नए एम्बेसडर कौन? हेडक्वार्टर है आप दोस्तों की जानकारी के लिए जेनेवा में। ठीक है दोस्तों, डब्ल्यू टी ओ की बात जब की जाती है तो यहाँ पर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के जो मुखिया थे उनका नाम था रॉबर्टो एजोवेदो, जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। नए पद पर कौन बैठेगा? दो महिलाओं के नाम आ रहे हैं पहली बार, चर्चाएं जब नियुक्ति मिल जाएगी तब बात की जाएगी। अब पूछा गया नए राजदूत कौन है? टी एस त्रिमूर्ति तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये यूनाइटेड नेशन से जुड़े हुए हैं और न्यूयॉर्क वाले ऑफिस जो हैं उसमें परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं। राकेश मोहन ये I am F से संबंधित हैं, भारत की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव है I am F में इंडिया की तरफ से। आंसर है ब्रजेंद्र नवनीत। ब्रजेंद्र नवनीत डब्ल्यू टी ओ में भारत की तरफ से नए एम्बेसडर हैं मेरे दोस्तों, याद रखिएगा इस खबर को। राजेश खुल्लर की जब बात की जाती है तो राजेश खुल्लर वर्ल्ड बैंक में, विश्व बैंक में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, ई डी है। फिर से एक बार कोड का इस्तेमाल करना जरूरी है, पाना है छूट तो, और जुड़ना है हमारे साथ सफलता के लिए। पहला फॉरेन बैंक जिसने अपने ऑपरेशन शुरू किए हैं I F S C gift city में, उसका नाम बता दीजिए। ये गिफ्ट सिटी कोई पूछे कहाँ पर है तो आप बोलेंगे गांधीनगर में। कहाँ पर दोस्तों? Gandhinagar, capital city of Gujarat. Standard Chartered, ये वो बैंक है जिसने अपना ब्रांच ओपन किया है। हेडक्वार्टर इसका दोस्तों लंदन में। हेडक्वार्टर कहाँ पर है कोई पूछे तो आप बोलेंगे लंदन में। ठीक है दोस्तों, अब पहली महिला, सॉरी फर्स्ट इंडियन जिन्होंने रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड जीता है। अब रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड बेटा ये आ, अमेरिका में एक एन जी ओ है जिसके द्वारा दिया जाता है, काफ़ी वर्षों से ये अवार्ड दिया जा रहा है, अपनी बेबाकी के लिए दिया जाता है, यानी कि सोशल मुद्दों पर और जो ऐसे मुद्दे हैं जो आम आदमी से संबंधित हैं उन मुद्दों पर किस तरह से कौन है जो सबसे बेबाकी से अपनी बात को रखता है जनता के सामने, जनता के रोष गुस्से के बावजूद। और पहले भारतीय जिनको ये अवार्ड दिया गया है वो है जाने माने लिरिसिस्ट, लेखक और जिनकी बात कर सकते हैं हम जावेद अख्तर साहब, जिनके बेटे फरहान अख्तर, बिटिया जोया अख्तर, सब पत्नी शबाना आजमी, सब इसी कला क्षेत्र से ही जुड़े हुए हैं। तो मेरे दोस्तों, आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा, इतनी सारी बातें जानी आपने एक ही सेशन के अंतर्गत। तो मेरे दोस्तों, आज के लिए इतना काफ़ी है, धन्यवाद। मिश्रा टेन का इस्तेमाल करिए, सुबह आठ बजे करंट अफेयर में जुड़िए हमारे साथ डेली। धन्यवाद, thanks a lot जुड़ने के लिए। लाइक कर दीजिएगा सेशन को मेरे प्यारे मित्रों जाने से पहले।